हेलो फ्रेंड्स, तो हम स्टार्ट करने वाले हैं अपनी Unit 5 को। इस यूनिट को मैं आपको इस तरीके से पढ़ा दूंगी कि एक भी क्वेश्चन एग्जाम में बाहर से नहीं मिलेगा आपको। PYQs भी करवाऊंगी और सारे टॉपिक अच्छे से समझा दूंगी कि आप खुद भी लिख के आ जाओगे बिना रटे। तो स्टार्ट करते हैं पहले टॉपिक को, ठीक है। पहले तो यूनिट का नाम बता देती हूँ मैं आपको। यूनिट का नाम है Social Entrepreneurship, ठीक है। और पहला टॉपिक है मेरा सोशल सेक्टर। सोशल सेक्टर क्या होता है, आप खुद से सोचिए क्या होता होगा। एक ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो क्या करती हैं, बहुत सारी एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करती है, जो फोकस करती है लोगों के लिए कुछ अच्छा करने के लिए, उनके लिए एक बेटर इन्वायरमेंट बनाने के लिए। जैसे कि स्पेशली कौन से फील्ड्स में काम करते हैं, जैसे कि एजुकेशन हो गया, हेल्थ केयर, पॉवर्टी रिडक्शन। जैसे कि हम क्या करेंगे कि हम एजुकेशन पे फोकस करेंगे, उनकी एजुकेशन को बेटर बनाएंगे, गरीबी को कम करेंगे और हेल्थ पे ध्यान देंगे। ये क्या होते हैं, हमारे नॉन प्रॉफिट ग्रुप्स होते हैं, मतलब कि अपने प्रॉफिट पे इतना ध्यान नहीं देते हैं, ये चैरिटी का काम करते हैं ज़्यादातर। बहुत सारे गवर्नमेंट के भी ऐसे प्रोग्राम्स होते हैं, ये हमारे सोशल इश्यूज़ को सॉल्व करने में, लोगों को ज़रूरत में हेल्प करने के लिए काम आते हैं। अगला टॉपिक है हमारा दो अप्रोचेस। इसकी ना दो अप्रोचेस होती हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। पहला तो हमारा ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट है। इसमें हम क्या करेंगे, लोगों की स्किल्स पे, एबिलिटीज़ पे ध्यान देंगे और कहीं ना कहीं ये फोकस हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ पे करता है, मतलब कि इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ाने के लिए उस पर ज़्यादा फोकस करता है लोगों की स्किल से। दूसरा है हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट अप्रोच। इसमें क्या होता है, हम दोनों तरफ पर फोकस करते हैं, मतलब कि हम क्या करेंगे, सिर्फ इकोनॉमिक ग्रोथ पे फोकस नहीं करेंगे, हम लोगों की लाइफ को, लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करने पर भी फोकस करेंगे, ठीक है। अगला टॉपिक है हमारा social sector perspective in India. India में पर्सपेक्टिव क्या है सोशल सेक्टर को लेके। देखो, जो इंडिया में हमारे सोशल सेक्टर्स होते हैं वो बेसिकली किस पे काम करते हैं, वो हमारी एजुकेशन पे, हेल्थ केयर पे और गरीबी को कम करने के लिए ज़्यादा फोकस करते हैं, इम्प्रूव करते हैं। ये हमारे और वुमेंस को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, फोकस करते हैं वुमेंस को सपोर्ट करने के लिए। और जो हमारे डिसएडवांटेज्ड ग्रुप होते हैं, जो कि हमारे, अ, जिन ग्रुप्स को हम या फिर जिस कम्युनिटी को हम नीचे रखते हैं, उनको क्या करते हैं, एक तरीके से इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कराने के लिए भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। गवर्नमेंट बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस बनाती हैं या फिर बहुत सारे, अ, स्कीम्स बनाती हैं और बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन भी साथ में मिलके काम करते हैं लोगों की लाइफ को और ज़्यादा बेटर बनाने के लिए, ठीक है। और ज़्यादातर फोकस करते हैं पुअर लोगों के लिए कुछ बेटर करने के लिए। अगला टॉपिक है मेरा Social Entrepreneurship. यहाँ से बेसिकली हमारी यूनिट शुरू होती है। वो बस मैं आपको बेसिक नॉलेज देने वाली थी कि सोशल सेक्टर होता क्या है, उसके पर्सपेक्टिव्स क्या होते हैं, इंडिया में उसको किस तरीके से हम देखते हैं।
ठीक है, अब देखो Social Entrepreneurship क्या होता है। सोशल, पहले तो हम Entrepreneurship क्या होता है, Entrepreneurship हमने पहले पढ़ा था, मैंने आपको बताया था कि खुद का बिजनेस स्टार्ट करना, उसको रन करना और प्रॉफिट कमाना, सेम यही है। बस इसमें हम किस पे फोकस करते हैं, हम अपने बिजनेस पे, हम सोशल, अ, सोशल इन्वायरमेंट पे, सोशल सोसाइटी पे ज़्यादा फोकस करते हैं। तो Social Entrepreneurship क्या करता है, जब भी कोई अपना बिजनेस स्टार्ट करता है, खुद का कोई प्रोजेक्ट बनाता है जो हमारे सोशल प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सके, जैसे कि गरीबी, एजुकेशन और हेल्थ केयर। ये सिर्फ फोकस हमारा पैसे बनाने पे नहीं करता है, सिर्फ हमारा मनी नहीं होगा, बेसिक हमारा जो फोकस होगा, हमारा फोकस किस पे होगा कि हम कुछ अच्छा डिफरेंस ला सके सोसाइटी में, लोगों को फाइनेंशियली, अ, सस्टेनेबल बना सके, लोगों की हेल्प कर सके। हमारे जो बिजनेस आइडियाज़ होते हैं वो इस तरीके से लोगों की हेल्प करते हैं जो बहुत ज़्यादा गरीब होते हैं, जो बेसिकली कुछ नहीं कर पाते हैं। तो कुछ स्कीम्स ऐसी होती है जो उन, उन गरीबों को हम इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करा सकें। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वेरियस मॉडल्स ऑफ Entrepreneurship. तो इसमें से हमारा पहला मॉडल है माइक्रो फाइनेंस मॉडल। तो नाम से पता चल रहा है माइक्रो, माइक्रो मतलब कि छोटा, फाइनेंस मतलब कि पैसे। तो इसमें हम क्या करते हैं, छोटे-छोटे लोन्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, जो लो इनकम कम्युनिटीज़ होती हैं, जो पुअर्स होते हैं, उनको हेल्प करने के लिए कि वो क्या कर सके, अपना खुद का बिजनेस ग्रो कर सके, और उनको एम्पावर करते हैं, ठीक है, कि वो क्या कर सके, खुद से सेल्फ सफिशिएंट बन सके। अगला मॉडल हमारा non profit model. Non profit model मतलब कि ये फोकस करता है इस तरीके से, ठीक है ना, इस तरीके के सॉल्यूशंस बनाने के लिए सोशल प्रॉब्लम्स के, कि वो क्या करे, फोकस करे, एक फोकस करे क्रिएट करने पे सोशल इम्पैक्ट बिना किसी प्रॉफिट गेन के, ठीक है। इसकी जो फंडिंग होती है वो हमारी किससे होती है, हमारी डोनेशन से या फिर चैरिटेबल सोर्सेज से। अगला मॉडल है हमारा for profit model. For profit model में हम क्या करते हैं, इसमें बेसिकली हम क्या करते हैं, इस तरीके से, अ, मतलब कि बिजनेस को रन करते हैं। बिजनेस हमारा क्या करता है, रिवेन्यू अर्न करता है और साथ में सोशल प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करता है। ये क्या करता है बिजनेस इस तरीके से रिवेन्यू, मतलब ये बिजनेस इस तरीके से काम करता है कि क्या करता है, बिजनेस अर्न करता है रिवेन्यूज़ को और सोशल प्रॉब्लम्स भी, सोशल इश्यूज भी साथ साथ में सॉल्व करता रहता है, ठीक है। ये प्रॉफिट के साथ कम काम करता है सोशल इम्पैक्ट पर। अगला है हमारा हाइब्रिड मॉडल। हाइब्रिड मॉडल क्या करता है, नॉन प्रॉफिट को और फॉर प्रॉफिट एलिमेंट्स को साथ में मिला के काम करता है। मतलब कि ये ऑर्गेनाइजेशन इस तरीके से काम करती है कि इनकम भी जनरेट करती रहती है और प्रॉफिट को अपने ही आगे काम बढ़ाने के लिए यूज़ करती रहती है और लोगों का काम भी, मतलब कि सोशल, अ, सोशली हेल्प भी करती रहती है सबकी। अगला हमारा सोशल इनोवेशन मॉडल। इसमें क्या करते हैं हम, इनोवेशन, कुछ नई तरीके की टेक्नोलॉजीज़ को, नई तरीके की सॉल्यूशंस को बनाते हैं जो क्या कर सके, सोशल प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सके। ये लॉन्ग टर्म सिस्टमेटिक चेंज के लिए यूज़ होता है। और हमारा अगला यूनिट है Social Entrepreneurship Opportunities and Successful Models.
देखो हमारे इसके अंदर क्या है, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, ठीक है। जैसे सबसे पहले हमारा वेस्ट मैनेजमेंट। वेस्ट मैनेजमेंट में क्या होता है, हम कुछ इनोवेट वेस्ट ढूंढते हैं रिसाइकल करने की और मैनेज करने की वेस्ट को, जो कि हमारे बहुत सारे एरियाज में काम आते हैं जो स्ट्रगल कर रहे हों किससे, पॉल्यूशन से, तो वहाँ पे प्रॉपर वेस्ट मैनेजमेंट मिल जाता है। दूसरा हमारा वाटर मैनेजमेंट एंड सैनिटेशन। तो वाटर मैनेजमेंट में क्या करते हैं, जो हमारे ये सॉल्यूशन प्रोवाइड कराता है, मतलब कि हमारे drinking water, clean drinking water, affordable sanitations, ऐसे सिस्टम्स प्रोवाइड कराता है जहाँ पे इन सर्विसेज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगला हमारा अफोर्डेबल एजुकेशन। ये हमारे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स बनाते हैं, प्रोग्राम्स प्रोवाइड कराते हैं जो कि क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराती है बहुत ज़्यादा अंडर सर्व्ड कम्युनिटीज़ को, specially in rural areas. Sustainable farming, इसमें हम क्या करते हैं, प्रमोट करते हैं इको फ्रेंडली फार्मिंग को और ऐसे मेथड्स को जो कि क्या कर सके, इंक्रीज कर सके, ठीक है, प्रोटेक्शन ऑफ द इन्वायरमेंट और इंक्रीज कर सके फूड सिक्योरिटी को। अगला है इसमें हमारा clean energy solutions. Clean energy solution में हम क्या करते हैं, हम रिन्यूएबल एनर्जी को यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारे सोलर पावर होती है, ठीक है, जो क्या कर सके, हमको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर सके, कॉस्ट भी उसकी क्या हो, बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाए और प्रमोट करे किसको, सस्टेनेबिलिटी को, फ्यूचर का ध्यान रखते हुए हम चीज़ों का यूज़ करें। अब हम सोशल इंटर Social Entrepreneurship के सक्सेसफुल मॉडल्स को पढ़ते हैं। जैसे कि हमारा पहला है सेल्सो इंडिया। सेल्सो में क्या है, हम अफोर्डेबल सोलर एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं, इम्प्रूव करते हैं कि जो हमारे गांव वाले एरियाज हैं वो भी क्या कर सके, अफोर्डेबल प्राइस पे यूज़ कर सके सोलर एनर्जी को, ठीक है। गूंज है हमारा, इसमें ये फोकस करता है हमारे अर्बन एरिया के जो भी वेस्ट होते हैं उसको रिसाइकिल करता है और कहीं ना कहीं पुअर लोगों की रूरल एरिया में हेल्प करते हैं। बाकी हमारी चाइल्ड लाइन है और एक पीपल ट्री है, आप इसके बारे में रिसर्च कर लेना और आप इसको भी लिख सकते हो अपने पास से। तो आप सब जो है ना नीचे PDF Notes आपको प्रोवाइड कराए गए हैं, नोट्स आप डाउनलोड कर लेना और जब मैं आपको समझा रही हूँ तो आप जब भी टिक लगाते रहिए, आप एक बार रीड करते रहिए, आपके एकदम समझ में आ जाएगा। अगला टॉपिक है हमारा social innovation and sustainability. Social innovation क्या होता है? इनोवेशन टर्म हमने काफ़ी बार इस सब्जेक्ट में पढ़ी है। इनोवेशन मतलब कि कुछ new ideas, new approaches, new solutions को यूज़ करना, और यहाँ पे सोशल इनोवेशन है तो सोशली सोशल चैलेंजेस को सॉल्व करने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए इंडिविजुअल्स की लाइफ को, कम्युनिटीज़ को, पुअर्स को हम न्यू आइडियाज़ यूज़ करते हैं उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। इसको बोलते हैं हम सोशल इनोवेशन। ये कोई भी प्रोडक्ट हो सकता है, कोई सर्विस हो सकती है, कोई मेथड हो सकता है, जो भी हम यूज़ करते हैं सोसाइटल प्रॉब्लम्स को हेल्प करने के लिए, सॉल्व करने के लिए, जैसे कि एजुकेशन, हेल्थ केयर और इन्वायरमेंट। सस्टेनेबिलिटी क्या होता है? देखो सस्टेनेबिलिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए, बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। तो सस्टेनेबिलिटी क्या होता है, एक इस तरीके से सॉल्यूशंस को क्रिएट करते हैं जो हमारी फिलहाल की प्रेजेंट नीड को फुलफिल कर सके और आने वाले फ्यूचर जनरेशन में भी उनकी जितनी भी प्रॉब्लम्स है, जो भी चीज़ें हैं वो सॉल्व हो सके। फॉर एग्जांपल के लिए आप देखो जैसे कि पेट्रोलियम है, पेट्रोलियम को हम अभी भी हमारी जो प्रेजेंट नीड है इसको भी सेटिस्फाई कर सके और हमारे आने वाली फ्यूचर जनरेशन्स को, ठीक है ना, उनकी नीड्स को भी फुलफिल कर सके। ये फोकस करता है हमारा बैलेंस करने में सोशल, इकोनॉमिक और इन्वायरमेंटल फैक्टर्स को लॉन्ग टाइम बेनिफिट्स के लिए। फॉर एग्जांपल के लिए सोलर पावर्ड वाटर प्यूरीफायर, आप खुद देखिए कितना सोशल इनोवेशन है, कुछ नया कि हम क्या करेंगे, आपको प्रोवाइड करेंगे ड्रिंकिंग वाटर और किसका यूज़ करेंगे हम, सोलर एनर्जी का यूज़ करेंगे। तो देखो ये क्या करेगा, वाटर हमें पीने के लिए मिल रहा है, ठीक है, ऊपर से हम किसका यूज़ कर रहे हैं, इसका मतलब सोशल प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है कि हमें पानी मिल रहा है पीने के लिए, और साथ में क्या हो रहा है, हम कौन सी एनर्जी यूज़ कर रहे हैं, सोलर एनर्जी यूज़ कर रहे हैं, जो कि हमारा क्या एक रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स है, तो सस्टेनेबल भी हो गया। तो दोनों चीज़ों को साथ में यूज़ करना। अगला एग्जाम्पल है हमारा रिसाइकल वेस्ट इनटू प्रोडक्ट्स। अब देखिए हम क्या करेंगे, प्लास्टिक है, प्लास्टिक एक तरीके से वेस्ट है, अब हम मैं इसको किस चीज़ में यूज़ करूँगी, प्लास्टिक का जो भी वेस्ट है उसको मैं यूज़ करूँगी बहुत सारे मटेरियल्स को बनाने के लिए, जो कि हमारे पॉल्यूशन की प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा, जो कि एक सस्टेनेबल मेथड है। अगला टॉपिक है मेरा risk management in social enterprise. अब ये आपको इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है। वैसे तो ये इस यूनिट के हर क्वेश्चन एक ना एक बार PYQ में आए हुए हैं, तो आपको सारे टॉपिक बहुत अच्छे से समझने हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे से प्रिपेयर करने हैं और बहुत बेस्ट करके आना है कि मैं कमेंट में बस यही सुनूं कि हमारा बहुत अच्छा पेपर गया है। नोट्स डाउनलोड कर लेना और अभी टिक लगा लेना कि कौन सा इंपॉर्टेंट है। रिस्क मैनेजमेंट में क्या होता है, हम देखो आइडेंटिफाई करते हैं, एसेस करते हैं रिस्क को, ठीक है, जो कि क्या कर सकता है, कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है हमारा, तो हम क्या करेंगे, उसको देखेंगे कि हमारी सोसाइटी में किस चीज़ से ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, कोई इम्पैक्ट तो नहीं पड़ रहा है किसी चीज़ से ज़्यादा। Risk management in social enterprise में क्या होता है, रिस्क मैनेजमेंट में क्या होता है, हम आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है, कि क्या-क्या रिस्क हो सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें इम्पैक्ट कर सकती है, ठीक है, हमारी एबिलिटीज़ को जो हम अचीव करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। अब मुझे मेरा कोई सोशल मिशन है, उसको क्या करना है, मुझे उसको पूरा करना है। अब सोशल मिशन को कंप्लीट करने के बीच में क्या आएगा, मेरे पास बहुत सारे रिस्क आएंगे, तो वो सब उन रिस्क को आइडेंटिफाई करना, उनको एसेस करना, उनको सॉल्व करना, ये सब हमारा रिस्क मैनेजमेंट में आता है। अगला टॉपिक हमारा वेरियस रिस्क। अब बहुत सारे रिस्क होते हैं, ठीक है, हमारे प्रोजेक्ट को कंप्लीट कराने में। तो सबसे पहला हमारे डिफ़िकल्टी इन ऑब्टेनिंग फंडिंग। सबसे पहले प्रॉब्लम, मुझे कोई भी चीज़ करनी है उससे पहले मुझे फंड चाहिए होगा, मुझे पैसे चाहिए होंगे, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा जो इन्वेस्टर्स होते हैं, ठीक है, वो प्रॉफिट को ज़्यादा प्रायोरिटाइज करते हैं। वो इतना मतलब कि उनको ये चाहिए, उनको पैसा चाहिए होता है, तो वो ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं कि यार इम्पैक्ट मतलब कि सोसाइटी के लिए कुछ करना है, सोसाइटी के लिए कुछ नहीं करना है। तो बेसिकली वो किस पे फोकस करते हैं, वो अपने प्रॉफिट पे फोकस करते हैं। तो ऐसा हमें एक इन्वेस्टर ढूंढना है जो कि प्रॉफिट से ज़्यादा थोड़ा सोसाइटी के सोशल, सोशल सेक्टर के बारे में सोचे। बर्न आउट रिस्क और एम्प्लॉयर्स एंड फंडर्स। अब देखो इसमें क्या होता है, it refers to the physical and mental exhaustion. अब जो भी हमारे एम्प्लॉयज़ होते हैं, एम्प्लॉयर्स होते हैं, ठीक है, फंडर्स होते हैं, वो ये हो सकता है बहुत ज़्यादा हाई डिमांड हो सकती है लोगों की, ठीक है। तो वो क्या होता है, बहुत ज़्यादा प्रेशर में आ जाते हैं, परेशान हो जाते हैं कि लिमिटेड रिसोर्सेज हमारे पास, लेकिन डिमांड क्या है, डिमांड बहुत ज़्यादा हाई हो रही है, ठीक है, इस वजह से मार्केटिंग चैलेंजेस हो सकते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो सकता है अपनी, आ, अपने प्रोडक्ट को, सर्विसेज को क्या करना, प्रमोट करना और बैलेंस भी करना सोशल मिशन को। नॉट फोकसिंग ऑन प्रॉफिट, सबसे बड़ी प्रॉब्लम कि हम क्या करेंगे, हम फोकस नहीं करेंगे प्रॉफिट के ऊपर, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, हम सोशल मिशन कर रहे हैं कंप्लीट, हमारा सोशल गोल्स है, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं, फाइनेंशियल सस्टेनेबिलिटी के लिए काम नहीं कर रहे हैं, हम एक सोशल गोल को कंप्लीट करने के लिए कर रहे हैं। तो हमारा ये भी हो सकता है एक प्रॉब्लम हो सकती है, रिस्क हो सकता है। अगला, not knowing the target audience. तो इसमें क्या होता है, हमारे पास टारगेट ऑडियंस का हमें प्रॉपर नहीं पता होता है, ठीक है ना। अगला, लैक ऑफ नॉलेज, इतनी नॉलेज नहीं है हमें। अब मैं कोई एकदम से स्टार्ट कर रहे हैं या फिर लोगों का इतना नहीं पता है कि जो भी मेरा सोशल मिशन है कैसे होगा कैसे नहीं होगा। ऑपरेशनल रिस्क, उसको काम करते वक्त ये रिस्क आ सकते हैं, ऑपरेशनल रिस्क। अगला टॉपिक हमारा risk management steps in enter in social enterprise. अब हमारे जो रिस्क मैनेजमेंट है उसके स्टेप्स क्या होते हैं। सबसे पहले रिस्क आइडेंटिफिकेशन, सबसे पहले जो भी मेरे रिस्क हैं उसकी मैं एक लिस्ट बना लूँगी, जैसे कि फाइनेंशियल हो सकता है, ऑपरेशनल हो सकता है, रेप्यूटेशन रेप्यूटेशनल हो सकता है। अगला रिस्क इम्पैक्ट असेसमेंट। दूसरा मैं क्या करूँगी, अब मैं देखूंगी कि मेरे जितने भी रिस्क हैं उनमें से सबसे ज़्यादा हाई रिस्क कौन सा है, मीडियम या फिर लो। अब आप पूछोगे दीदी रिस्क तो रिस्क होता है, ठीक है ना, कि इसमें भी हाई लो मीडियम क्या हो सकता है। तो देखिए आप खुद बताइए, एक होगा रिस्क जो मुझे जल्दी सॉल्व करना होगा, एक हाँ कि अभी कुछ टाइम बाद इसको मैं बाद में सॉल्व कर लूँगी, तो यही है। अगला है डेवलप अप्रोच एंड प्लान। अब मैं क्या करूँगी, स्ट्रेटेजी बनाऊंगी कि मैं किस तरीके से उसको हैंडल करूँगी रिस्क को। अगला सेलेक्ट रिस्क मैनेजमेंट टूल। अब रिस्क मैनेजमेंट को आ, मैं क्या करूँगी, मैनेज करने के लिए मुझे टूल भी चाहिए होगा, तो उसका सिलेक्शन। रिस्क प्रायोरिटाइजेशन एनालिसिस, अब वही है, मुझे देखना है कि कौन से रिस्क का ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ सकता है, कौन से का नहीं पड़ सकता है।
Risk mitigation, mitigation, risk mitigation planning. अब इसमें क्या होता है, develop specific action to reduce risk. अब मैं क्या करती हूँ, बहुत सारे एक्शंस परफॉर्म करती हूँ रिस्क को रिड्यूस करने के लिए। अगर लास्ट है मेरा इम्प्लीमेंटेशन एंड द मॉनिटरिंग। अब मैं क्या करूँगी, अपने प्लान को एग्जीक्यूट करूँगी, रिव्यू करूँगी बेसिक टाइम पे रेगुलरली कि मेरे रिस्क दोबारा तो नहीं आया, कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, और उसको बस देखेंगे कि उसका कितनी इफेक्टिव है वो, कितना नहीं है। अगला टॉपिक है हमारा legal framework for social ventures. Legal framework for social ventures में क्या होता है, बहुत सारे लॉज होते हैं, रेगुलेशंस होते हैं, स्ट्रक्चर होता है एक पूरा प्रॉपर, जिसमें हमें पूरा पता चलता है कि कैसे फॉर्मेशन होगा, ठीक है, सोशल वेंचर्स का, कैसे उनका ऑपरेशन होगा और किस तरीके से उनकी अकाउंटेबिलिटी मैनेज होगी। दूसरा, ये डिफाइन करता है इसकी टाइप्स ऑफ एंटिटीज़ को, जैसे कि नॉन प्रॉफिट, फॉर प्रॉफिट, ठीक है, और किसके साथ साथ, सोशल मिशंस के साथ साथ, जैसे कि फंडिंग के रूल्स बताता है, ये रिक्वायरमेंट्स बताता है और हेल्प करता है सोशल वेंचर्स को कि वो लीगली, एथिकली और सस्टेनेबली अपने बिजनेस को ग्रो कर सके। इसकी नेसेसिटी क्या होती है, नेसेसिटी ऑफ लीगल फ्रेमवर्क, ये एनकरेज करता है इनोवेशन को एंड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शंस को, सस्टेनेबिलिटी पे ध्यान देता है, लॉन्ग टर्म ग्रोथ पे ध्यान देता है और इंश्योर करता है रिस्क मैनेजमेंट को। ये डिफाइन करता है ऑपरेशनल स्ट्रक्चर्स को, क्लियरिटी प्रोवाइड कराता है, प्रोटेक्ट करता है राइट्स को एंड लाइबिलिटीज़ को। अगला टॉपिक है हमारा लीगल स्ट्रक्चर्स। इसमें सबसे पहला हमारा नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, जो मैंने अभी पहले पढ़ाई थी आपको। ये क्या करती है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस, ये सिर्फ किस पे काम करती है, सिर्फ सोशल मिशन पे फोकस करती है और ज़्यादा उस पे हमारे प्रॉफिट पे फोकस नहीं करती हैं ये। फॉर प्रॉफिट सोशल इंटरप्राइज में क्या होता है, ये रेगुलर बिजनेस अपना चलाते हैं, ऑपरेट करते हैं और प्रायोरिटाइज करते हैं इन्वायरमेंट गोल को भी, सोशल गोल को भी और साथ साथ में प्रॉफिट पर भी फोकस करते हैं। अगला टॉपिक है हमारा हाइब्रिड ऑर्गेनाइजेशन। हाइब्रिड में क्या होता है, हमारे नॉन प्रॉफिट और फॉर प्रॉफिट दोनों साथ में क्या करते हैं, वर्क करते हैं, ये कंबाइन होते हैं दोनों के एलिमेंट्स को और अलाउ करते हैं flexibility in funding and operations. अगला टॉपिक है हमारा marketing management and social ventures. Marketing management में क्या होता है, हम क्रिएट करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं और डिलीवर करते हैं एक तरीके की वैल्यू, मतलब कि वैल्यू प्रोडक्ट, वैल्यू सर्विसेज, किसको, कस्टमर्स को, एक इस तरीके की वे में कि दोनों का बेनिफिट हो सके, ऑर्गेनाइजेशन का भी और सोसाइटी का भी। इसके की पॉइंट्स क्या होते हैं विद एग्जाम्पल, ये क्वेश्चन आया हुआ है आपका एग्जाम्स में, तो अभी आप नोट्स डाउनलोड कीजिए, डिस्क्रिप्शन में जाके PDF Notes है, प्रॉपर नोट्स है, PYQ भी मिलेंगे आपको नोट्स में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मिलेंगे, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा आपके एग्जाम में। और आप अभी डाउनलोड कर लीजिए और इसको मार्क कर लीजिए।
सबसे पहले की पॉइंट क्या है? टारगेट ऑडियंस। ये फोकस करता है कि किन किन लोगों को सोशल इश्यूज हो रहे हैं, किस किस लोगों को प्रॉब्लम हो रही है। फॉर एग्जांपल के लिए लो इनकम कम्युनिटीज़ जो होते हैं उनके पास पैसा कम होता है तो सोशल इम्पैक्ट उनके ऊपर ज़्यादा होते हैं, तो टारगेटेड ऑडियंस हम अपनी देखते हैं। अगला हमारा सोशल इम्पैक्ट फोकस। ये प्रायोरिटाइज करते हैं सोशल चेंज को ओवर प्रॉफिट। प्रॉफिट से ज़्यादा हम सोशल इम्पैक्ट को देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए solar light for rural area, और जैसे कि गरीब लोग हैं तो उनको हम प्रोवाइड करते हैं सोलर लाइट्स। अवेयरनेस, हम क्या करते हैं, कैंपेन्स का यूज़ करते हैं, एजुकेट करते हैं लोगों को और उनमें क्या करते हैं, अवेयरनेस बढ़ाते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए क्लीन वाटर कैंपेन। लोग क्या करते हैं कि कहीं से भी पानी, टैप का पानी पी लेते हैं नॉर्मल, या कहीं से भी कोई नल वल होता है वहाँ से पानी पी लेते हैं। तो उनको हम क्या करते हैं, एजु हम उनको अवेयर करते हैं कि आपको क्लीन वाटर पीना है जिससे कि आपको कोई भी बीमारियाँ ना फैलें आपके अंदर। ट्रस्ट, हम क्या करते हैं, ट्रांसपेरेंसी रखते हैं। ट्रांसपेरेंसी होगी तो ट्रस्ट ज़्यादा बिल्ड होगा हमारी ऑडियंस के साथ हमारा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, clear use of donation for health care. हम साफ साफ जितनी भी डोनेशन लेते हैं उसकी सारी हेल्थ केयर पे किस तरीके से यूज़ करें, मतलब कि ट्रांसपेरेंसी रखते हैं हम। सस्टेनेबिलिटी, हम क्या करते हैं, मार्केटिंग किस तरीके से करते हैं, इको फ्रेंडली प्रैक्टिसेस करते हैं। हम बायोडिग्रेडेबल पैकेजिंग यूज़ करते हैं एग्जाम्पल के लिए, जैसे कि आप आजकल देखेंगे कि बैग भी जूट के इस्तेमाल करते हैं, उस तरीके से प्लास्टिक को यूज़ नहीं करना है। अगला पॉइंट है पार्टनरशिप। हम क्या करते हैं, दूसरे लोगों के साथ, दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के साथ क्या करते हैं, कोलैबोरेट करते हैं, जिससे कि ज़्यादा हमारी रीच बढ़ सके। फॉर एग्जाम्पल के लिए partner with school for educational ventures, ठीक है, हम किसी भी स्कूल के साथ पार्टनरशिप कर सकते हैं एजुकेशनल को एक्सपेंड करने के लिए। अब हमारा आ जाते हैं एक्स्ट्रा टॉपिक्स। इस जितने भी टॉपिक मैं कवर करा रही हूँ सारे आपके टू मार्क्स में आए हुए हैं और थोड़े एक्स्ट्रा हैं। पहला हमारा इफेक्टिवनेस एंड इफिशियंसी। इफेक्टिवनेस क्या होता है, ये एक डिग्री होती है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव और गोल्स को अचीव करने के लिए। ये क्या करते हैं, हमें बताते हैं कि जो भी चीज़ हम कर रहे हैं वो हम सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, या फिर जो भी चीज़ हम कर रहे हैं वो सही है डिज़ायर्ड रिजल्ट को पाने के लिए। ये एक प्रोसेस होता है, ठीक है, जो क्या करता है हमारे आउटकम को, जो भी हमारा आउटकम हो उसको फुलफिल करने के लिए बताता है कि हमें क्या पर्पस यूज़ करना चाहिए। इफ़िशियंसी क्या होती है, इफ़िशियंसी हमारी एबिलिटी होती है अपने गोल को अचीव करने की मिनिमम यूज़ ऑफ रिसोर्सेज का। जैसे कि टाइम भी मेरा कम लगे, पैसे में पैसा मेरा कम लगे, एफर्ट भी मेरा कम लगे, और लेकिन मुझको जो गोल मिले, जो मेरा गोल मैंने अपना बना के रखा हुआ है वो मैं अच्छे से अचीव कर पाऊँ। मतलब कि बेस्ट पॉसिबल वे यूज़ करूँ और लीस्ट वेस्ट करूँ, वेस्ट ना करूँ और अपनी चीज़ को भी पालूँ।
सेकंड पॉइंट है हमारा सोशल वेंचर्स। सोशल वेंचर्स क्या होते हैं? सोशल वेंचर्स बिजनेसेस होते हैं, प्रोजेक्ट होते हैं जिनका मेन क्या होता है, अपनी सोशल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना और जो नीडी लोग हैं उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना। वो फोकस नहीं करते हैं प्रॉफिट गेन करने पे, बस वो, अ, पॉजिटिव इम्पैक्ट लेके आना चाहते हैं सोसाइटी के ऊपर। अगला हमारा टॉपिक है बिजनेस प्लान। बिजनेस प्लान में क्या होता है? बिजनेस प्लान क्या होता है? खुद से सोचो। बिजनेस का प्लान, एक प्लान बनाना है, एक डॉक्यूमेंट बनानी है हमें जिसमें मेरा कैसे बिजनेस फॉर्म होगा, कैसे ऑपरेट करेगा, कैसे ग्रो करेगा, सारी जितनी भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स होती है किसी भी बिजनेस को लेके, उसका आइडिया क्या है, टारगेट मार्केट क्या है, गोल्स क्या है और वो कैसे पैसा बनाएगा, वो सब हमारा बिजनेस प्लान में आ जाता है। एक तरीके से रोड मैप होता है, ठीक है, जो हेल्प करता है अट्रैक्ट करने के लिए किसको, इन्वेस्टर्स को। लास्ट टॉपिक है हमारा सोशल कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस, मतलब कि एस सी बी ए। ये एक मेथड होता है जो यूज़ करते हैं हम ओवरऑल इम्पैक्ट देखने का किसी भी प्रोजेक्ट का या फिर पॉलिसी का, किसके ऊपर, सोसाइटी के ऊपर। ये कंपेयर करता है हमारी total social cost, negative effect and total social benefits को लेकर और डिटरमाइन करता है कि जो भी मेरा प्रोजेक्ट है क्या वो सही है। और ये आपको मैंने PYQ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड करा दिए हैं, ये आपको नोट्स में मिल जाएंगे, तो आप नीचे जाके नोट्स डाउनलोड कर लेना। थैंक यू, मिलते हैं अगले किसी नए सब्जेक्ट के साथ एक नई जर्नी। Thank you, bye.
हमारे के के स्टोर डॉट के के वर्ल्ड डॉट इन पर अनबॉक्स और न्यू प्रोडक्ट्स काफी क्रेजी लूट प्राइस पर मिल रहा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
आप नोट्स डाउन, हाँ, ये कट कर देना कि।